कि नमस्ते विएर्ज मैं प्रवीन शंगधार स्वागत करता हूं आपका अपने ऑन-लाइन चैनल एन-ए-बी ऑन-लाइन पर और आज फिर से हम सभी आपके सामने उपर स्थित हुए हैं एक नया टॉपिक लेकर एक नय वेबिनार के साथ में आज का टॉपिक बहुत इंट्रे यह उसके बारे में आपको कुछ नहीं बताएंगे यह तिस आपके लिए एक सब्सक्राइब है आप जैसे जैसे डिमांस्टेशन देखते जाएंगे आपके मन से वाव फैक्टर निकलते जाएंगे तो इसमें कुछ भी बतानी की जरूद नहीं है जो अपने सब्सक्राइब इवर्ण मैं हरेंद्र जैसा सर ने बताया कि आज हम इस वेबिनार में जो इस 2021 के जो नए फीचर्स आए हैं उनके बारे में बताने वाले हैं तो प्लीज एंड आप दर वेबिनार तक बने रहिए और कोई क्वेरी रहती है तो आप हमें चैट बॉक्स में आप कीजिये या हमारे हल्प लाइन पे कॉल कीजिये मैसिज कीजिये मेल कीजिये तो प्लीज आप दर वेबिनार तक बने रहिए थांक यू है बेकादब लोगाद ासव जीया अप्लीय है तोल्फ वेण चे operator लेकाद ले इंड आप जेуска हैं दिए और फीज में है आप इस बदू बदूबप्र उच्शश Mr. साइंछार लेकादर सम्त्रमान जाप में हमें स्ट हैं-न आपट रूर दो लियरंग आप इंप य்सू ज आपने बहुत अच्छे से एक्स्टोर किया है 2021 को और बहुत ही अवेटेट फीचर्स थे जो की साथ में जो की अभी इस वर्दन के साथ में लॉंच किये गए हैं तो आईए बिना वक्त गवाए हम एक्साइटमेंट का सिर्फला शुरू करते हैं और देखते हैं कि जौस 2021 में हमारे लिए क्या क्या सब्सक्राइब करते हैं तो पहला फीचर जो जो जौस का है जिसके बारे में मैं बात करने वाला हूं इस फीचर की सहायता से चाहे आप फाइल एक्स्प्लोरर में हो या फिर आप किसी वेब पेज़ पे हो कोई भी ग्राफिक आता है तो आप उसको एजली रेकेगनाईज करके पढ़ पाएंगे इसको मैं प्रैक्टिकली आपको करके दिखाता हूं एक्जामपल के लिए फिलहाल मैं भी फाइल एक्स्प्लोरर में हो और वहां से किसी एक इमेज को ग्राफिक को हम पढ़के देखते हैं डेक्स्टॉप पे मैंने एक इमेज रखा है जो की वाट्सअप से मैंने डाउन्लोड किया है यह एक इमेज है जिसको हम पिक्चर स्मार्ट इम्प्रोमेंट्स के थुरू पढ़ेंगे तो उसके लिए आपको कीक स्टॉप याद रखना है इंसर्ट स्पेस देन पी पिक्चर स्मार्ट अब यहां से आपको फाइल एक्स्प्लोरर में से पिक्चर को रिकेगनाईज करन है तो एफ दबाना है पिक्चर स्मार्ट इंप्रोमेंट्स फेल और यह आप इसको एक्सिस करना चालते हैं तो आप इसको फाइल एक्स्प्लोरर में ओपन कीजिए तो बिकॉज अभी मैं डेक्स्टॉप पे हूँ तो यहां से यह चीज़े रेकरनाईज नहीं हो रही है त तो सेम चीज़ को मैंने डाउनलोड के फोल्डर में रखा है तो मैं उसको फाइल एक्स्प्लोरर के अंदर से ओपन करता हूँ मैं डाउनलोड का फोल्डर ओपन कर रहा हूँ इसको मैंने डाउनलोड के फोल्डर में भी रखा हूँ है तो अब मैं इसको रेक्नाईज करता हूँ यहां प्रेस करेंगे इसे इस पेस पेस पी पिक्चर स्मार्ट यह अब एक्टिवेट हो चुका है अब हम यहां से एक्प्रेस करेंगे और वेट करते हैं रेक्नाईज होने का अब ही यह आउट्पूट आ गया है जब पिक्चर है वो डाइग्राम है फोटो के अंदर कुछ टैक्स्ट भी लिखा हुआ है गिटार है मुजिकल इंस्ट्रुमेंट है और उसके अंदर कुछ टैक्स्ट है तो एक ओवर्यो यह मिल गया हमें कि इस पिक्चर के अंदर क्या है हमें डेटेल्स में यह जाननी है चीते हैं लिंक मोर रिजल्ट इस पर मैं एंटर करेंगे एंटर श्मार्ट इस प्रोग्रेस और थोड़ा सा वेट करने गार्ण फोट्ट से पढ़ रहा हूं अल्का एल्कालिक्स अनन अननुमस अच्इपकर्ण कर्णाव यह जानिव अपल्ड़ एंट एंट दॉट्ट डट रगल्ट नब टॉट्ट नवट्ट व्ट् हर जान वेटार्ण एंट अव्ट प्रूट उह मैं ऊस झाल्ड जुट्स अविजवार्एट गार्रोग मैं तो आपने देखा कि कितना एजली हम किसी भी केगनाईज कर पा रहे हैं अब ये एप फेस्बूक से डाउनलोड करें वटसबूक से डाउनलोड करें या किसी वेब पेज से डाउनलोड करें वो कोई मैटर नहीं करता बट यदि आपके पास कोई भी image downloaded है, generally हमें share भी किया जाता है WhatsApp पे, Facebook पे, तो हम वहाँ से download करके easily recognize कर पाएंगे कि उस picture के अंदर क्या है, तो फिर इसको मैं close कर रहा हूँ, इसे पार्ट में हम एक और चीज़ देखते हैं कि generally हम किसी चीज़ का screenshot ले लेते हैं, यह वो laptop में, desktop में हो गया, या अपने phone में हो गया, तो common सी बात है कि जो screenshot है उसको तो यह पढ़ेगा नहीं, लेकिन smart picture के थुरू हम उसको भी पढ़ सकते हैं, एक दूसरा मेरे पास screenshot है, इसको मैं आपको आपको दिखाता हूँ कि उसको कैसे पढ़ते हैं, यह message from mcd, मैंने एक screenshot लिया हूँ अपने phone से, यह insert space प्रेस करेंगे, फी प्रेस करेंगे, picture smart एक्टिवेट हो गया, अभी हम file explorer में हैं, तो f प्रेस करेंगे, वेट करेंगे, प्रोग्रेस हो रहा है, तो इससे यह पता लग गया कि कोई image है जिसके उपर text लिखा हुआ है, इस screenshot लिया हुआ है, clear आ रहा है एक output में कि एक screenshot लिया है, एक photo के format में है, उसके उपर कुछ लिखा हुआ है, More results में देखते हैं कि लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है क्योंकि mainly हमें वही देखना होता है, कि लिखा क्या है, और वेट करेंगे, अब डाउरो अपैरो किसा आयता है, अब इसको पढ़ेंगे, अब इसको पढ़ेंगे, तो आपने देखा कि मतलब क्या accuracy है, इसकी पढ़ने की, बिल्कुल accurate output आ रहा है, तो इस तरह से आप smart picture improvements feature का, जो कि JAWS 2021 में एक latest feature है, आप इसकी सहायता से easily इसको access कर पाएंगे, पढ़ पाएंगे, next मैं बात करूँ, अभी जैसे कि हम लोगों ने देखा कि, कोई picture download की हुई है, बस just in case आप किसी web page पर है, और वहां से picture आपने download नहीं की हुई है, तो आप direct वहां पर भी recognize कर सकते हैं, उसके लिए मैं आपको Google Chrome open, आपको दिखाने के लिए Google Chrome open कर रहा हूं, वेट करते हैं Google Chrome open हो रहा है, अब इस address box में हम किसी भी website का नाम लिख देंगे, या किसी भी चीज का नाम लिख देंगे, जहां पर हम एक graphic मिल जाए, मैंने address box में LinkedIn लिखा है, अब LinkedIn का मैं official website पर जाता हूं, और वहां मुझे obvious सी बात है कि एक एक अध graphic तो जरूर मिलेगा, मैं heading पर heading आया, और LinkedIn इंडिया पर आके मैंने enter किया, अब हम control home प्रेस करके ग्राफिक के लिए G प्रेस करेंगे, अब इसमें caption दिया हुआ है, तो यहां पर लिखा रहा है, वेलकम टो प्रोफेशनल कम्यूनिटी ग्राफिक, अब इस ग्राफिक को हम पढ़ेंगे, इंसर्ट स्पेस, पी, अब यह पिक्चर स्मार्ट अक्टवेट हो गया है, उस टाइम पे हम फाइल एक्स्प्लोरर में थे, इसलिए हम एप प्रेस कर रहे थे, अब हम चुंकि एक वेप्पेस पे हैं तो इहां C प्रेस करेंगे, इंसर्ट स्पेस, P और दें C, मैं C प्रेस कर रहा हूं, इसमें क्लियर आ गया कि थोड़ा काटों से भी है, एक पर्शन की फोटो भी है और इस इलिस्ट्रिशन का भी यूज किया हुआ है, तो हम डिटेल्स में एक बार पढ़ लेते हैं, डाउन एरो से लिंक मोर मोर डिटेल्स पे मैं एंटर कर रहा हूं, इसको हम डिटेल्स में पढ़ेंगे क्या है, इसको हम डिटेल्स में पढ़ेंगे क्या है, ग्राफिकल यूजर इंटरफेस है, यहां से मैं डाउन एरो करके इसका पूरा ओवर्वीव पढ़ रहा हूं, फोटो के फोर्मेट में है, यानि जो परसन है वो लैपटोप के साथ में है, बिलकुल क्या एक क्यूरेसी है इसकी रीडिंग की, यानि यहां तक के इतना ही रेकेगनाईज कर लिया है कि परसन है, उन्होंने टी-शेट पहना हुआ है और उनके पास लैपटोप है, तो बिलकुल जब अज़स्ट फीचर है यह और आप इसकी हेल्प से किसी भी ग्राफिक को आप रेकेगनाईज करके और उस पर यह पता कर पाएंगे कि वास्तों में उस ग्राफिक में है क्या, तो यह हमारा पहला फीचर था जिसके बारे में मैंने बताया है, अब इसको इसकेप करके मैं बाहर आता हूं, नेक्स्ट फीचर है मारा OCR फीचर का, OCR फीचर जनरली हमारे जो ओल्ड जॉस के वर्जन थे, उसमें आपको scan with OCR करना होता था, लेकिन इसमें क्या है कि आप डारेक्टली OCR अप्लाई कर पाएंगे और यदि आपके सिस्टम में Microsoft का package install है, तो यह OCR के थुरू recognize करके डारेक्टली आपकी Microsoft Word में open करेगा, practically इसको हम चलिए करके देखते हैं, यह railway concession का एक certificate है, पहले मैं इसको जनरली पढ़के देखता हूं कि क्या मैं इसको पढ़ पा रहा हूं या नहीं पढ़ पा रहा हूं, तो इसे मैं open करता हूं पहले, मैंने enter किया और इसे open कर रहा हूं, स्टिल वेट करते हैं, थोड़ा यह open हो रहा है, मैं इसे दुबारा से enter की करके open कर रहा हूं कि अपी यह file open होई नहीं है, ओके फाइल ओपन हो रही है, हम थोड़ा सा और वेट करेंगे, और अब हम इसे पढ़ने की कोशिस करते हैं, यहां पर यह केबल blank blank पढ़ रहा है, आगे कुछ नहीं पढ़ रहा है, यहां पर मैं अप arrow down arrow की प्रेस कर रहा हूं, बट कुछ ब्लैंक की अलावा को कुछ भी output नहीं आ रहा है, इतना तो हमें पता लग रहा है कि हम जब भी कोई arrow keys प्रेस कर रहें हैं तो, कुछ नहीं पढ़ रहा है, यह सब तो फीचर है, यह अनलेबल ग्राफिक अनलेबल ग्राफिक पढ़ रहा है, तो इसके लिए क्या करेंगे क्या हम यहां वो फीचर अप्लाई कर सकते हैं, तो जनरली अब यह ग्राफिक है, तो यहां पर हम जो पिक्चर वाला ओप्शन था वो यहां पर अप्लाई नहीं कर गए, एक बार मैं करके दिखा देता हूं कि वो होता है नहीं होता है, इंसर्ट स्पेस, पी, और यह हमारे फाइल एक्स्प्लोरर में है तो इसलिए मैं एक प्रेस कर रहा हूं, इसलिए स्पेस करेंगे, प्रेस करेंगे, और प्रेस करेंगे, OCR के लिए OCR अब OCR activate हो गया अब recognize के लिए R press करेंगे document OCR started अब यह start हो गया है हम just minute wait करेंगे ताकि यह properly recognize हो सके OCR के लिए आपको insert space then O और फिर R press करना है अपने file के उपर focus रखते हुए फाइल को open नहीं करनी है फाइल के उपर focus रखना है और insert space फिर O OCR के लिए O और R for recognize के लिए अभी मैंने command दे दिया है आपको एक sound भी आ रही होगी तो यह progress का sound है जैसे ही यह complete हो जाएगा तो screen reader हमें inform कर देगा कि आपका जो recognition है वो complete हुआ तो still हमने command देने के बाद हम wait करेंगे जब तक यह 100% recognize नहीं कर लेता है और एक खास बात यह है कि यह directly आपके Microsoft Word को open करेगा और output आपको वहें देखा आपको Microsoft Word open करने के भी जरूरत नहीं पड़ेगी तो यह output आपका वहीं आएगा हम finished okay so अभी message आ गया है कि finish अब हम alt tab करेंगे और जो Microsoft Word का page open हुआ है अब हम उसे देखेंगे तो चलिए मैं alt tab कर रखता हूँ star notepad dash notepad to LinkedIn India call meeting controls meeting controls task switching to move to an item press the arrow keys testing to move to an item press the arrow keys meeting controls to move star notepad LinkedIn India zoom job concession certificate for persons with disability 2-word Microsoft Word document okay so अब यहां पी word document automatically open हो गया है और text भी और recognize होके आ चुका है मैं यहां सी down arrow की करके पढ़ता हूँ अब testing Microsoft Word document concession certificate for persons with disabilities left parent pavyangjin right parent concession certificate for persons with disability 2-word edit concession certificate form for orthopedically handicapped slash paraplegic person slash potency मैं down arrow key से ही सको पढ़ रहा हूँ और प्रपली यह edit mode में आ गया है mentally retarded person slash person with visual impairment with total absence of sight slash person with heating and speech impairment on day left parent both afflictions together in the same person right parent paste pass bow left parent T-size photograph तो अभी आपने देखा कि यह जो OCR का feature 2021 JAWS के अंदर है यह भी एक most important feature है तो आप इसका जरूरी यूज कीजिए और मैं next feature की बात करूँ तो next feature है मारा आप जो आप कर सकते हैं तो हम इंग्लिस हिंदी का ही combination रखते हैं आप यदि किसी हिंदी documents को read करना चाहते हैं लिखना चाहते हैं तो वह आप कैसे करेंगे चलिए अब हम उसकी बात करते हैं insert J press करना है JAWS menu में जाने के लिए JAWS professional menu bar option JAWS context menu options menu voices sub menu यहां आपको एक voice sub menu मिलेगा यहां से write arrow करके इसे open करना है voice adjustment dot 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 V और down arrow से select add slash remove voices dot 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 a add slash remove voice का एक option मिलेगा यहां आपको enter की करना है enter leaving menus add slash remove vocalizer expressive voices select the language colon combo box English to change the selection use the arrow keys L okay अभी इस combo box में हमारा जो focus है वो इंगलिस पे है और अभी हमें जो voice add करनी है वो हिंदी की करनी है तो चुंकि यह एक combo box है तो हिंदी के लिए प्रेस करेंगे यहां से डाउन एरो हिंदी हिंदी आ गया अब यहां से मैं टैप कर रहा हूं premium voices colon multi select list box not selected like a Hindi one of two to move to an item press the arrow keys so यहां पर दो voice दी हुई है एक तो लेखा Hindi not selected Neil Hindi already installed two of two और दूसरी है वो नील है जो कि एक already installed बता रहा है तो नील को मैंने already install किया हुआ है but आपको voice install कैसे करनी है वो मैं आपको पता दूँ तो not selected like a Hindi one of two for example जैसे आप लेखा करना चाहते हैं तो लेखा पर focus रखना है और tap करना है play sample button to activate press space bar P आप voice को add किये बिना एक बार आप sample सुन ले ताकि आपको यह पता लगे कि इसकी voice कैसी होगी तो install करने से पहले सुनना जरूरी है ताकि आपको एक clarification हो जाएगा कि इसकी voice कैसी आएगी तो यहां मैं play कर रहा हूं इसको space एक दो तिन चार पांच छे साथ आठ नौदस आपको अब ही मैंने sample सुन लिया है और अब इसको डाउनलोड और इंस्टॉल की बात आती है तो यहां से टैप कर रहा हूं तो यहां पर इंस्टॉल बटन आ गया है तो यदि मैं यहां से space की करता हूं तो अब यहां से डाउनलोडिंग स्टार्ट हो जाएगी तो डाउनलोडिंग में time ज्यादा लगता है इस वज़ए से मैंने एक वो इसको इंस्टॉल किया हूँ है तो मैं इसको डाउनलोड नहीं कर रहा हूं बट आप यहां पर यहां पर इस space की press करेंगे तो यह डाउनलोडिंग स्टार् हुआ है और मैं किसी पेज पर आखे इसको कोई हिंदी का एक फॉन पढ़ने की कोशिश करता हूं मैं Google Chrome पर आया और Google Chrome पर टाइप कर देते हैं हिंदी नियूस अब हम यहां से कोई भी वेबसाइट के जाके हिंदी नियूस को रीड करने की कोशिश करते हैं बीना सिंतेसाइजर को चेंज किये आज तक का जो हिंदी नियूस चैनल है उसका है तो इसके लिए आप आपको इतना तो खेर इसी सिंतेसाइजर में समझ आ गया होगा यह आज तक का और हिंदी नियूस है चलिए मैं हैडिंग से एक बार इसको पढ़ने की कोशिश करता हूं एच प्रेस कर रहा हूं हैडिंग के लिए ब्रेकिंग नियूस यह इंगलीज का ही वर्ड है तो आपने देखा कि यह हिंदी के लेटरस को नहीं पढ़ रहा है तो उसके लिए हमें इसका Synthesizer चेंज करना हुगा और जो voice हमने एड की है उसको Select करना है उसके लिए आपको Insert Ctrl S Press करना है Synthesizer को Change करने के लिए तो मैं Press करना हूँ की Default में मैंने Eloquence Select किया हुँ है आपको तो डाउन एन आप एरो से इसका एलिक्वेंस चेंज कर देना है और स्वरी वोइस चेंज कर देना है यदि आपने नेल को इंस्टॉल किया है तो आप नेल सिलेक्ट करेंगे और लेखा को किया है तो लेखा मैंने नेल किया हुआ है तो मैं नेल को सिलेक्ट करके एंटर की प्रेस कर रहा हूँ और अभी वेट करेंगे हूँ थोड़ा सा वेट करते हैं वीज walking स्टॉरी इंहदी आज तक वीजुल स्टॉरीज ओक मैं आप यह यहां से डाउन कर रहा हूँ वीजूल स्टोरीसें पढ़ने की कोशिज करता है Entertainment Heading Level 2 2 & 3 BHK Homes at Electronic City Start Luxury Home with 109 P.M. 3 Apply Visited Link Home Salasah Link Visual Stories Entertainment Heading Level Manor Anjan Visited Heading Level Manor Anjan Visited Link Shwe 22 June 2021 So, here I am down arrow You can hear how accurate voice this Hindi is reading Figure Link Graphic Crew Figure End Visited Heading Level 5 Link Manor Anjan Link Crews Vacation ne joya kar rahi taapsi 22 June 2 Figure Link Graphic 1 Trace traditional wedding outfit Figure End Visited Heading Level 5 Link Manor Anjan Link 1 Trace traditional wedding outfit Okay, so, you have seen that this Neil with properly accurate and accurate and accurate and accurate this Hindi is reading Hindi So, this you will install voice and the synthesizer change and you will be able to read Hindi or English synthesizer easily and easily read पाएंगे तो मेरे दरब से बस इतना ही होफ तो दोस्तों इस तरह से देखा आपने की हरेंद्र ने कितने संदर तरीके से जो नए पाएं हैं हमारे जौस 2021 में उनका डिस्रिक्शन दिया और आशा करता हूं कि आपको यह पसंद आये होंगे और आप उनको घर पे जरूर से करने की कोशिश करेंगे दोस्तों जो नया डिमांस्टेशन है अमन के दौरा बनाया हुआ वह बहुत ही अवेटेट फीचर्स हैं उस देखीगा क्योंकि अमन का डिमांस्टेशन बहुत इंकर्स्टिंग है तो आएए देखते हैं अमन ने क्या डिमांस्टेशन को आप सब कैसे हो उमिद करता हूंगी सब अच्छे होंगे आए आज का टॉपिक को हम स्टार्ट करते हैं आज मैं बात करूँगा डेमोंस्ट्रेट करूँगा जोस वोइस एससेंट को कैसे यूज करना है कंप्यूटर में और क्या रेस्ट्रिक्शन क्या लगा नहीं है यह सब हम डिसकस करेंगे और कहा कहा आप इसे यूज कर सकते हैं सकते हैं मेरे करने किया हम इसे एक बार समझने की कोशिश करते हैं जॉज वोइस असे यससेंट में हम यूस करते हैं गूगल एससेंट को इसीतर अप कंप्यूटर अपने वा जोस फ़ोइस असिस्टंट को्यूज कर सकते हैं with a specific command so कुछ commands दिया हुआ है जहाँ जहाँ हम word use करके अपना काम कर सकते हैं बिना keyword को touch किये कुछ-कुछ commands हम दे सकते हैं अब इसे use कैसे करेंगे और क्या-क्या requirement है इसके लिए आपके पास एक earphone, sorry, एक mic आपका computer का on होना चाहिए microphone और जो का voice assistant है वो enable होना चाहिए और इसके बाद आप इसे easily use कर सकते हो यह benefit किसके लिए है यह उनी लोगों के लिए सबसे ज़्यादा benefit थे जिनको keyboard commands या रखने में दिक्कत होते हैं So voice command के true वो अपना command दे सकते हैं तो आए देखते हैं इसे हम enable कैसे करते हैं तो सबसे पहले आप jaws contact menu में जाएंगे jaws context menu insert plus j Okay मुझे down arrow जाना है utility में आऊंगा This is also sub menu तो मैं इसे right arrow से open करूंगा voice assistant sub menu s यह voice assistant मुझे यहां आना है तो यह sub menu है तो then again I am pressing right arrow talk to jaws insert plus alt plus space t चीक है talk to jaws insert plus alt plus space यह अभी enable है इसलिए यह unavailable नहीं बोल रहा है तो jaws assistant को access करने के दो तरीका है एक तो keyboard को command आप प्रेस करेंगे insert plus control plus I am sorry insert plus alt plus space bar insert plus alt plus space bar यह प्रेस करते ही आपको एक beep music का beep सुनाए देंगे उसके बाद आप अपना command डे सकते हो और इसके अलाबा एक word है एक word है जिसका नाम है शारकी अप्शार की बोलते ही यह आपका mic on हो जाएगा और फिर आप अपना command डे सकते है इसके लिए आपको command insert plus alt plus space bar प्रेस करने के जरूरत नहीं है तो अभी यह हो गया है यहाँ पे settings dot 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 s second option है setting getting started dot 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 v third है getting started so getting started this option we will see at the end of the video तो settings dot dot पहले में आपको एक escape leaving menu आपको मैं एक command perform करके दिखाऊंगा जिसे की यह जो command से इनको five six categories में divide किया है तो जिसे की general voice command उसमें जैसे computer में system tray notification battery यह ऐसे सब check करने के लिए तो और भी है आप देख लीजे बात में so let me try मैं दबा रहा हूं insert plus alt plus space bar battery so आपने देखा इन्होंने battery के साथ और भी information हमें दिया है तो इसके लिए मैं नॉटिफिकेसर बार में जाके मैंने battery चेक नहीं किया है अगर manually करना हो तो ऐसे करता देखो कितना easy है okay इसी तरह आप और भी command से जो आप control कर सकते जैसे system tray तो मैं यहां पर system tray okay यह देखो system tray icon भी open हो गया है मैं down arrow करके देख पा रहा हूं okay escape folder view list view तो आप इस तरह यूज़ कर सकते अभी तक मैंने आपको keyboard का command को use करते हुए जो shortcut keys दिया है उसको use करते हुए मैंने आपको दिखाया अभी एक word को use करते हुए मैं आपको दिखाऊंगा इसके लिए मुझे word को enable करना होगा फिरसे मैं JAWS context menu मैं जा रहा हूं मैं settings में जा रहा हूं आपको enable और disable करना यही है settings पर आके यहां पर एक tree view है तो मैं down arrow कर रहा हूं ठीक है यह enable voice assistant अभी check है फिरसे down arrow कर रहा हूं ठीक है तो यह अभी option wake word do not listen मतलब अभी आप इसे बुलाएंगे तो सुनेंगे ने जैसे कि मैं बोलूँगा शार्की शार्की सुनाई नहीं दे रहा तो अभी इसे मुझे change करना है मैं space bar press करूंगा ठीक है अब यह शार्की बोलने पर सुनाई दे जाएगा तो टैप करके apply कर रहा हूं अभी देखिए मैं एक कमांड हूंगा शार्की तो इस तरह से आप इसे यूज में ले आ सकते हैं और एक आपको दिखाता हूं शार्की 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 तो इस तरह आप कंट्रोल कर सकते हो इसके अलाबा जो सेकेंड कैतीगरी है आप इसका स्पीच को भी कंट्रोल कर सकते हो जैसे कि शार्की स्पीच रेट 90 यह 90 पर संट पर आ गया है शार्की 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 स्पीच रेट 20 20 आप इसे कंब स्पीच ज्यादा कर सकते हैं और इसको फास्त यह ज्यार्ट कर सकते हैं शार्की शार्की इत्तर देखिये इस तारह तो यह हो गया इफ जैनर्स यह और स्पीच कैसे आप कंट्रोल करेंगे जैसे के अलब आप PC करसर बगेरा भी कंट्रोल कर सकते हैं नेक्स जो वेरी इंपोर्टेंट कैट इसमें कैटिगरी दिया हुआ है जो फीचर मुझे बहुत पसंद है वो यह है कि आप OCR बोइस कमान की कर सकते हैं PDF का OCR इमेज का OCR कोई भी फाइल हो इसको OCR कैसे कर सकते हैं तो अगर आपको PDF का OCR करना हो तो डेक्टे हैं कैसे कर सकते हैं मैं यहाँ पर PDF ऑपन करके रखा हूं चीक है यह एक PDF मैंने ओपन किया है अभी मैं इसे पढ़ने कोशिश करूंगा इसमें है कॉंटेंट यह एक इमेज में है PDF तो मैं इसे OCR करके पढ़ने कोशिश करूंगा शार की OCR PDF फाइल अगर आप चाहते कि इसके बीच में इसको स्टॉप करना चाहते तो आप बोल सकते हैं अधर स्टॉप अभी में इस विद्ट वेटेंस कर्के ए इसके इसकेप, alert, colon, empty document, alert, colon, empty document, meeting, home, social, under my English, dot, pdf, dash, Adobe, read, meeting, control, home, verdict, social, under my English, dot, pdf, dash, Adobe, reader, doc, alert, colon, empty document, Okay, menu, size, minimize, maximize, unavailable, escape, menu, escape कियाता, मैं, तो हद गया, sorry, तो इस तरह से, आप OCR भी कर सकते हैं, बहुत अच्छे तरीके से, अभी मैंने करके दिखाया, वो मेरे सामने, टेक्स्ट आ भी गये थे, मैंने गल्टी से, स्केप कर दिया, तो वहां से हद गया, तो आप ये गल्टी ना क करें, okay, this is just to show you, मैंने किया है, okay, तो आप OCR काफी सारे चीज में कर सकते हैं, जो स्कैनर से, जो स्कैन किया हुआ, या आप फोटो से, कैमेरा से, ये सब आप OCR कर सकते हैं, आप Windows का स्क्रीन बे OCR कर सकते हैं, तो काफी सारे कमांद से, आप आप अपने requirement के हिसाब से use कर लीजिए, next जो category है, जो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, जो हमारे लिए बहुत important है, वो है, इससे आप word में भी use कर सकते हैं, Microsoft word में, तो कैसे आये डिखते हैं, मैंने यहाँ पे class 10 का एक social science open करके रखा हूँ, book, NCRT book, national NCRT, social science democratic politics, national council of educational research, ठीक है, यह NCRT का book है, आप इस word में में क्या क्या कर सकता हूँ, आपको बताता हूँ, एक आप link list create कर सकते हो, आप इसका heading list create कर सकते हो, आप इसका table का list create कर सकते हो, आप इसका ग्राफिक list create कर सकते हो, आप इसका page wise navigate कर सकते हो, आप इसका comment पर सकते हो, command के true और आप इसका section wise आप navigate कर सकते हो so इतने सारे में से मैं आपको एक दिखाऊंगा let's navigate table शार की शार की table list okay one of 19 यानि की 19 टेबल से इसमें से मैं language down arrow करते हुए हर टेबल के heading पे जा रहा हूं इसमें एंटर करता हूं एक्टिविटी टेबल 6 यूनिफॉर्म टेबल पाइच फिफिफ्टी पाइब इसके अलावा आप नेक्स टेबल प्रिवेस टेबल पे भी आप जा सकते हो और लास्ट टेबल फॉर्स टेबल पर प्रिवेस टेबल प्रिवेस टेबल प्रिवेस टेबल इस तरह आप इसे यूज़ कर सकते हो इवन फॉर दे ग्राफिक्स और जितने भी यहां पर है और पेज वाइस आप नेविगेट कर सकते हो ओके तो इस रेली यूज़ फुल फीचर है बहुत ही आगे जाके और भी ज्यादा इंपूप्मेंट आएंगे इसमें कॉपी पॉसिबल नहीं है तो आगे फीच आप्टेटेट वर्जन में हो सकता है ठीक है तो यह हो गया नेक्स्ट है एक और एक जहां पर हम वोईस असिस्टन को यूज़ कर सकते हैं यह वो है कि हम इसे वेब पेज के उपर भी यूज़ कर सकते हैं ओफलाइन के अलावा हम इसे ओन्लाइन भी यूज़ कर सकते हैं तो मैं एक वेब साइट ओपन करके रखा हूं सुगा मैं पॉस्टे कर लाईया यहां पर आप टाइटल डेक्साइए यह ताइटल है तो यहां पर वही सेम कमान आप यूज़ कर सकते हैं जैसे कि लिंक लिस्ट क्रियेट करना टेबल लिस्ट और फिर ग्राफिक लिस्ट के हैं हैं लिस्ट शारकी लिंक लिस्ट लिख लिख सकते हैं अगर यहां कोई ग्राफिक है तो शारकी शारकी ग्राफिक लिस्ट इसमें टीन ग्राफ्स है यह पीवीडी का लोगो है यह फाइफ लोगो तो इस तरह आप ग्राफिक का भी एक लिस्ट क्रियेट करके उस पे आप नेविगेट कर सकते हैं जो एक इंपोर्टन जो कमान यहां पर फीचर यह है कि आप एदित बोक्स को भी एक लिस्ट में क्रियेट कर सकते हैं यहनिकी फॉर्म फिल्स फॉर्म फिल्स लिस्ट आप क्रियेट कर सकते हैं तो देखते हैं शार की शार की फॉर्म फिल्स लिस्ट अ अगर हमें एडिट बॉक्स पर आना तो तो हम एई करके या एफ एफ करके फॉर्म फिल्ड पे नविगेट करते हैं अगर कमान यूज करते हैं तो अदर्वाइस देखिए यहां पर इन्होंने डिस्ट क्रियेट करके दे दिया हमें सबसे पहले हैं सर्च बॉक्स इसमें मैं अगर एंटर करूंगा तो मैं कुछ भी मुझे सर्च करने का एडिट बॉक्स यहां पर ओपन करके देंगे डाउन एरो यूजर आईडी के बिना आ होगा तो इसलिए पासवर्ट का भी है अज सेक्यूरिटी पॉपस के लिए यहां पर कैप्चा भी है तो इसके लिए भी एडिट बॉक्स है रिमेंबर मीं चेक बाक्स ना चेक्ट फाइव लॉग इन बटन सो इस तरहा फेरी यूसपूल फीचर फॉर ओल ऑफ आस इस रेल आप यह आप आउटलुक में भी यूज कर सकते हैं आब आई वन्ट शो यू यू डाट विकोज वर्ट में और आउटलुक में नॉट बेरी मच डिफ्रेंट कमांज बगेरा जैसे वही देना है आपको मैसेज में जाने के लिए मैसेज रिप्लाइ करने के लिए तो यह हो गया हम एक छोता से देमोंस्ट्रेशन नाव नेक्स्ट आप इस यह जो सारे जितने भी कमांज से इसको कैसे एकसे कर सकते हैं और सबसे जो इंपोर्टन्ट टिंग है मान लो आपको वर्ट यार नहीं आ रहा है कैसे बोलना है तो आप जो एससेस्टेंट का देखे रखा हुआ है वह ओपन हो जाएगा इसके लिए आप यह बोल सकते हैं शार की है यहां पर आपको ओपन करके देंगे जिसमें सब कुछ है जिसमें भी कमांज से कहा कहा क्या स्टमल कर सकते हैं वान टापिक वोइससेस्टेंट वान टीक है यह एंटर करें एप और सिक्स प्रेस करूंगा एप यह सब्सक्राइब करेंगे कि अगला अगला अपडेट में हिंडी भी एड हो जाए इस तरह आप इसे यूज कर सकते हैं इसके अलावा अगर आपको command के टुरू जाना है तो जौस Context Menu Utility तब एंटर करेंगे ये वो ही है जैसे आपने help के लिए आपने बोला तो इनने page open करके जिया चीक है तो यह तो इस तरह आप इसे इस्तमाल कर सकते हैं I hope कि आप लोगो यह बहुत पसंद आये होंगे So if you will explore by yourself तो और ज्यादा मज़े आएंगे आप लोगो So इतना ही है इस वीडियो में So thanks for watching video. Thank you Thank you so much, Aman बहुत अच्छा demonstration और बहुत अच्छे से explain किया आपने नए features को explore करने में अक्सर दिक्कत आती है और हमें समझ में नहीं आता कि क्या कुछ नएया आया है नए वर्गन के साथ में तो viewers I hope आपको आज के demonstration को देखके कुछ अंदर से excitement आए होगी और आप उसको अच्छे से explore और करेंगे अपने एंड से 2021 को JAWS 2021 को और कोई भी प्रॉब्लम आती है आपको JAWS 2021 से रिगार्डिंग तो आप अपने अपने सिस्टम को मतलब जौस 2021 से अप्ग्रेट कीजिए और इन फीचर्स को अपने आप से अप्लाइ करने की कोशिश कीजिए अपने सिस्टम को मतलब JAWS 2021 से अप्ग्रेट कीजिए और आज की वेबिनार में फिलाल इतना ही था कोई किसी भी कोईरी के लिए हमसे संपर करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा मिलते हैं नेक्स वेबिनार में नेक्स टॉपिक के साथ में तब तक के लिए खुश रहिए